So hey everyone, welcome to Pooja Technical classes. Bihar तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा जो जूनियर इंजीनियर की बहाली निकाली गई थी, उस विज्ञापन को रद्द करते हुए नई नियमावली का गठन किया गया है, जिसको आप लोग 2022 नियमावली कह सकते हैं। तो 2022 नियमावली में क्या कुछ प्रावधान जोड़े गए हैं, क्या कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया है, वो सारा डिटेल में आप इस वीडियो में देखेंगे। ऐसे आप लोग अगर इस वीडियो को पढ़ना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से जाकर जो है टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं और योग्यता क्या रहेगी, आरक्षण कैसे लागू होगा, वो सारा कुछ इसमें मेंशन किया गया है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, संक्षिप्त नाम, विस्तार एवं प्रारंभ। यह नियमावली बिहार जल संसाधन विभाग अवर अभियंत्रण अर्धसैनिक यांत्रिक विद्युत संवर्ग नियमावली 2022 कही जा सकेगी। इसका विस्तार संपूर्ण बिहार राज्य में होगा और यह तुरंत प्रवृत्त होगी, यानी कि लागू होगी जस्ट। इस नियमावली में जब तक कोई बात विषय या संदर्भ के प्रतिकूल ना हो तो सरकार से अभिप्रेत है बिहार सरकार। ये कुछ यहाँ पे लिखे हुए हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। जो रिजर्वेशन का मेन मुद्दा है, यहाँ पे देख सकते हैं, बिहार पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण अनुसूचित जाति जा और अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़े वर्गों के लिए अधिनियम 1991, अधिनियम 3 1992 समय समय पर यथा संशोधित होते रहेगा एवं उसके अधीन बनाई गई नियमावली के प्रावधान एवं यथाविहित महिलाओं के लिए क्षैतिज आरक्षण के प्रावधान तथा राज्य सरकार द्वारा समय समय पर यथाविहित रोस्टर एवं आरक्षण के प्रावधान नियुक्ति में लागू रहेंगे। नियुक्ति इस संदर्भ में प्रथम नियुक्ति सीधे भर्ती के आधार पर कनीय अभियंता अर्धसैनिक यांत्रिक विद्युत के पद पर होगी। इस पद पर प्रोन्नति के आधार पर कोई प्रवेश नहीं होगा। तो ये कुछ है रिक्तियाँ की गणना जो है आ, लिखा हुआ है। नियुक्ति प्राधिकार द्वारा प्रत्येक वर्ष पहली अप्रैल को आरक्षण कोटिवार रिक्तियों की गणना की जाएगी एवं तदनुसार सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से आयोग को 30 अप्रैल तक आरक्षण कोटिवार अधियाचना भेजी जाएगी। अधियाचना के आधार पर आयोग समय समय पर उस रीति से जैसे कि वह उचित समझे इस संदर्भ के आरक्षण कोटिवार रिक्तियों को सीधी भर्ती द्वारा नियुक्ति से भरने के लिए विज्ञापन करेगी। नियुक्ति में चयन प्रक्रिया किस तरीके से होगा, कौन कौन से यूनिवर्सिटी से अप्रूव होना चाहिए, वो यहाँ पे देख सकते हैं। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद नई दिल्ली एआईसीटी से मान्यता प्राप्त संस्थान द्वारा निर्गत अर्धसैनिक यांत्रिक विद्युत अभियंत्रण अथवा समकक्ष योग्यता प्रासंगिक विषय में अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद द्वारा निर्गत होगा। अनुसूचित शीर्षक और के अंतर्गत डिप्लोमा के समकक्ष घोषित पाठ्यक्रम के डिप्लोमाधारी जिन्हें संबंधित तकनीकी शिक्षा परिषद विश्वविद्यालय द्वारा डिप्लोमा प्रदत्त हो अथवा यूजीसी एक्ट के प्रावधानों के अंतर्गत स्थापित यूनिवर्सिटी डीम्ड यूनिवर्सिटी द्वारा नॉन डिस्टेंसिंग मोड में आर्सेनिक यांत्रिक विद्युत अभियंत्रण अथवा समकक्ष योग्यता से प्रदत्त डिप्लोमा बशर्ते कि उस यूनिवर्सिटी डीम्ड यूनिवर्सिटी को आर्सेनिक यांत्रिक विद्युत अभियंत्रण अथवा समकक्ष योग्यता में डिप्लोमा पाठ्यक्रम करने के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्वीकृति प्राप्त हो तथा एआईसीटी द्वारा निर्धारित शर्तें मापदंडों के अनुरूप डिप्लोमा पाठ्यक्रम संचालित होगा। परंतु अर्हक परीक्षा के प्रमाण पत्र की समकक्षता के संदर्भ में शंका की स्थिति में विभाग आयोग द्वारा विज्ञापन एवं प्रौद्योगिकी विभाग से परामर्श प्राप्त कर निर्णय लिया जाएगा। आगे लिखा हुआ है, अधियाचना जो है वर्ष के पहली अगस्त को अभ्यर्थी की उम्र न्यूनतम अठारह वर्ष होना चाहिए। अधिकतम आयु राज्य सरकार सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा समय समय पर आरक्षण कोटिवार विनिश्चित उम्र सीमा के अंतर्गत होना चाहिए। परंतु संविदा के आधार पर पूर्व से नियोजित कनीय अभियंता जो कि आर्सेनिक यांत्रिक विद्युत के पद पर वो कार्यरत है, अधिकतम उम्र सीमा में संविदा पर कार्य की गई अवधि के समतुल्य अवधि की छूट दी जाएगी। अधिकतम उम्र सीमा में उक्त छूट के लिए बिहार राज्य के अंतर्गत सभी सरकारी, गैर निजी, केंद्र सरकार, पंचायत, नगर नगर निकाय आदि कार्यालयों संस्थानों का कार्य अनुभव मान्य होगा। यानी कि जो वेटेज दिया जाएगा एक्सपीरियंस का, वो इन संस्थान में जो भी कार्यरत हैं संविदा पे, उनको यहाँ पे जो है कि रिजर्वेशन दिया जाएगा, छूट दिया जाएगा पच्चीस प्रतिशत। आगे इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। परंतु सामान्य प्रशासन विभाग के परिपत्र संख्या दो बारह दिनांक तेईस एक दो हज़ार छः के प्रावधान के आलोक में परीक्षा के आयोजन में हुए विलंब की अवधि के लिए भी एक बार अधिकतम उम्र सीमा में छूट अनुमान्य होगी। परंतु यह भी कि किसी एक अभ्यर्थी को उक्त प्रावधानों में से किसी एक प्रावधान के तहत ही अधि अधिकतम उम्र सीमा में छूट अनुमान्य होगी। और सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा वो यहाँ पे मेंशन है। कनीय अभियंता सिविल इलेक्ट्रिकल MECHANICAL संवर्ग के मूल कोटि कनीय अभियंता सिविल इलेक्ट्रिकल MECHANICAL के पदों पर नियुक्ति हेतु चयन आयोग द्वारा आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा में प्राप्त अंक एवं संविदा के आधार पर किए गए कार्य के अधिक अधिमानता की गणना कर आयोग द्वारा किया जाएगा। संविदा के आधार पर किए गए कार्य की अधि अधिमानता के लिए बिहार राज्य के अंतर्गत सभी सरकारी, गैर निजी, केंद्र सरकार, नगर निकाय आदि कार्यालयों संस्थानों का कार्य अनुभव मान्य होगा। संविदा के आधार पर कनीय अभियंता सिविल इलेक्ट्रिकल MECHANICAL के पद पर कार्य करने का अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी जो इस संवर्ग में भर्ती की अर्हता पूरी करते हैं को चयन में इस नियम के उप जो है नियम दो के अनुसार रिक्तियां अंक देकर अधिमानता दी जाएगी। अभ्यर्थियों की मेधा सूची निम्नलिखित आधार पर तैयार किया जाएगा। पहला, आयोग द्वारा आयोजित लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों की अधिमानता पचहत्तर परसेंट होगा, पचहत्तर अंक, और उसके बाद जो संविदा पर कार्यरत हैं उनको पच्चीस अंक का वेटेज दिया जाएगा। और भी यहाँ अंश वाले को दिया जाएगा। किसी वर्ष के अंश के लिए कार्यरत दिवसों की संख्या में संख्या पाँच से गुना करने के पश्चात तीन सौ पैंसठ से भाग देकर प्राप्त अनुपातिक अंक जोड़ा जाएगा। तो ये कुछ से टोटल हंड्रेड अंक का होगा, हंड्रेड मार्क्स का होगा। परीक्षा के अंक की अधिमता की गणना के लिए परीक्षा में परीक्षा में जो है प्राप्त, और यहाँ पे किस तरीके से जो है एग्ज़ाम का प्रोसेस होगा वो कुछ यहाँ पे बताया गया है। संविदा के आधार पर कार्य करने के लिए उनका अधिकतम अधिमानता प्रति कार्यवर्ष के लिए पाँच अंक, यानी कि एक साल के लिए उनको पाँच अंक दिए जाएंगे, जिसके अधिकतम सीमा पच्चीस अंक तक होगी। किसी वर्ष के अंश के लिए कार्य कार्यरत दिवसों की संस्था में संख्या पाँच से गुना करने का पश्चात जो है तीन सौ पैंसठ से भाग देकर प्राप्त अनुपातिक अंक जोड़ा जाएगा। तो ये कुछ प्रावधान यहाँ पे लागू किए गए हैं कि किस तरीके से आपको पच्चीस अंक दिए जाएंगे। परीक्षा के अंक की अधिमानता की गणना के लिए परीक्षा में प्राप्त अंकों के प्रतिशत में जीरो पॉइंट सेवन फाइव से गुना कर प्राप्त किया जाएगा। अर्थात अधिमानता अंक परीक्षा में प्राप्त अंक से डिवाइड करेंगे तो परीक्षा के कुल अंक गुने सेवेंटी फाइव। तो ये कुछ आपको इस तरीके से अंक जो है अंक को यहाँ पे कैलकुलेट किया जाएगा। तीसरा पॉइंट में लिखा है, संविदा के आधार पर कार्यरत अवधि का विनिश्चय संबंधित नियंत्रित पदाधिकारी द्वारा निर्गत वेतन भुगतान प्राप्त प्रमाण पत्र के आधार पर किया जाएगा। इस हेतु आयोग द्वारा प्रकाशित विज्ञापन में अंक अंकित कट ऑफ डेट तक की अवधि की गणना कार्य अनुभव के लिए की जा सकेगी। प्रतियोगिता परीक्षा का स्वरूप जो है पाठ्यक्रम एवं परीक्षा के आयोजन से संबंधित अन्य सभी निर्णय आयोग द्वारा जो है लिया जाएगा। और पांचवा पॉइंट में लिखा हुआ है कि रिजर्वेशन जो दिया जाएगा वो चालीस प्रतिशत जो बिहार में, बिहार के पॉलिटेक्निक से डिप्लोमा किए हैं उनको चालीस प्रतिशत का रिजर्वेशन मिलेगा और कोटिवार रिजर्वेशन भी उन पर लागू होंगे। जैसे कि चाहे वो गवर्नमेंट से होंगे चाहे वो प्राइवेट से होंगे, बस बिहार के पॉलिटेक्निक कॉलेज से उन्होंने पॉलिटेक्निक किया रहेंगे।
जो पॉलिटेक्निक किए रहेंगे उनको जो है चालीस परसेंट का रिजर्वेशन दिया जाएगा और साठ परसेंट, फोर्टी और सिक्सटी का यहाँ पे चलेगा। लिखा है आगे कि पहले सिक्सटी जो है सिक्सटी प्रतिशत जो है आपको भरे जाएंगे, तत्पश्चात जो है चालीस प्रतिशत में फिर भरे जाएंगे। इस तरीके से सीट जो है भरा जाएगा। और यहाँ पे लिखा है दसवां पॉइंट में आयोग की अनुशंसा जो है आयोग द्वारा चयनित उम्मीदवारों की अंतिम मेधा सूची तैयार की जाएगी एवं उसे सरकार को नियुक्ति हेतु अनुशंसित की जाएगी। आयोग द्वारा अनुशंसित उम्मीदवारों का पैनल एक वर्ष के लिए वैध होगा। तो ये कुछ यहाँ पे नियमावली में मेंशन किया गया है, आप लोग इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा। जो भी इम्पोर्टेंट था मैंने वीडियो में बता दिया है। मिलते हैं अगले वीडियो में। इसका हर एक अपडेट आपको हमारे चैनल के थ्रू मिलते रहेगा, आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।